तो क्या आप लोग अपने whatsapp को ओपन करते हो, आपको इस प्रकार की प्रॉब्लम है देखने को मिल रही है, this account connect to use whatsapp. यहाँ पे इस प्रकार की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रही है। आपका whatsapp नंबर है बैन हो चुका है, आपका whatsapp नंबर है बैनिड हो चुका है, उसे कैसे अनबैन करना आज के इस वीडियो में हम आपको डिटेल्स में जानकारी देने वाले हैं। जो आपका whatsapp नंबर है दोस्तों यहाँ पे बंद हो चुका है, चालू नहीं हो रहा है। एंड दोस्तों आप लोग बार बार कोशिश कर रहे हो तो आप लोग बिल्कुल राइट वीडियो पे आए हो। आपको क्या करना है, आज की इस वीडियो को कंप्लीट फुल वॉच करना है, स्टेप बाय स्टेप ट्रिक को अप्लाई करना है, जिसके बाद में whatsapp अकाउंट फुल्ली तरीके से चालू हो जाएगा और आप लोग भी whatsapp को यूज कर पाओगे। एक्चुअली क्या है, आपने कोई गलती भी नहीं किया है, आपकी बिना गलती के दोस्तों यहाँ पे आप सभी दोस्तों को योर अकाउंट मतलब this account पे दोस्तों काफ़ी लोगों के फ़ोन में इस प्रकार का ऑप्शन लिख के आता है, this account is not allowed to use whatsapp due to spam. तो दोस्तों यहाँ पे इसका मतलब यही है, जो whatsapp है वो दोस्तों आपके नंबर से चलेगा नहीं बिल्कुल भी, आप लोग कितनी भी डिवाइस क्यों ना चेंज कर लो। ऐसे में ये एक प्रॉब्लम होने वाली है। अब इस प्रॉब्लम को सोल्व कैसे करते हैं वो चीज़ जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए सबसे पहले आपको आना है अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे। मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे आने के बाद में अब दोस्तों जो भी आपका whatsapp हो, सिंपली क्या करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। एंड आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। नीचे की साइड में जाना है, आपको ऐप सेटिंग ऐप मैनेजमेंट वाले बटन पे क्लिक करना है। एंड आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन आएगा। फिर आपको नीचे की साइड में जाना है, आपको दोस्तों यहाँ पे ढूंढना है जो आपका whatsapp हो गया उसको ढूंढ लेना है। उसको ढूंढने के बाद में उसके ऊपर दोस्तों एक बार आपको क्लिक करना है एंड आपको एक बार फोर्स स्टॉप करना है, स्टोरेज पे आना है, क्लियर कैश करना है। अपने whatsapp का क्लियर कैश करने के बाद में इधर से कट मारना है फिर आपको। अब ऐसे में दोस्तों सबसे पहले आपको एक बात जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये प्रॉब्लम आपके whatsapp में आपके साथ में क्यों हो रही है और क्यों आ रही है। एक्चुअली क्या है, कहीं बंदे लोग ऐसे करते हैं, उनका जो नंबर है वो बंद हो जाता है और उसके बाद में क्या होता है, वो लोग महीना या फिर पंद्रह दिन के बाद में उसी नंबर को चालू करते हैं, whatsapp को लॉगिन करने की कोशिश करते हैं, लॉगिन नहीं होता है। और बहुत भाई लोगों को क्या होता है, ऑटोमेटिक चलते चलते whatsapp बैन हो जाता है। एक्चुअली क्या होता है, इसकी जो टर्म एंड कंडीशन दी जाती हैं whatsapp की तरफ से, वो बोलते हैं आपका नंबर है, हम ये कंडीशन अगर आप लोग फॉलो नहीं करते तो हम आपका नंबर है वो उसे बंद कर देंगे। तो वो कंडीशन एक्चुअली क्या होता है, आप लोग गलती से कभी ना कभी कोई गलत थर्ड पार्टी वेबसाइट या फिर थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का वीडियो हो गया, लिंक हो गया, या फिर गलत चैट कर रहे हो किसी से, गलत मैसेज सेंड कर रहे हो किसी भी व्यक्ति को, तो दोस्तों ऐसे में आपका जो whatsapp अकाउंट है बंद हो जाता है, जिसे हम लोग बोल सकते हैं बैन हो जाता है। तो मेरे भाई लोग मान लो आपका whatsapp अकाउंट है बैन हो चुका है, तो उसे आपको करना है अनबैन। अनबैन करने के लिए आपको ऑफिशियली गूगल को ओपन करना है गूगल ओपन करने के बाद में आपको सर्च बार में सर्च करना है WhatsApp help centre. WhatsApp help centre का सर्च करने के बाद में आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। आपको एक ऑप्शन मिलेगा कनेक्ट व्हाट्सएप, इसके ऊपर क्लिक करना है। एंड अगर आपका व्हाट्सएप मैसेंजर या फिर व्हाट्सएप बिजनेस है उस चीज़ को क्लिक करना है। फिर आपके सामने इस प्रकार का दोस्तों इंटरफेस आएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे जिस किसी कंट्री से आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो, आपको अपनी उसी कंट्री को सेट करना है सबसे पहले। एंड उसके बाद में यहाँ पे अपना, यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, जीमेल आईडी सेम डालना है, एक यहाँ पे डालना है वही कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करना है। आपका एंड्रॉयड का फ़ोन है तो आपको एंड्रॉयड लिखना है, अगर आपका आईओएस का डिवाइस है तो आपको आईओएस डालना है। फिर नीचे की साइड में आना है, आपको एक छोटा सा मैसेज सबमिट करना पड़ेगा। ये हम आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगा। और यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है एंड यहाँ पे अपनी जीमेल आईडी डालना है। इतना करने के बाद में आपको इस मैसेज को, रिक्वेस्ट को दोस्तों यहाँ पे सक्सेसफुली सेंड करना है। जैसे ही दोस्तों आपका मैसेज है यहाँ पे सबमिट होता है, सबमिट करने के बाद में आपको इधर वापस आना है। वापस आने के बाद में प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद में आपको सर्च बार में व्हाट्सअप सर्च करना है। आपका ऑफिशियली व्हाट्सअप आ जाएगा। फिर आपको नीचे की साइड में जाना है दोस्तों, आपको ऐप सपोर्ट का ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे एक जीमेल आईडी इनकी ऑफिशियली मिल जाएगी, उसके ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको लिखना है प्लीज़ हेल्प मी, डिस्क्रिप्शन आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना। पेस्ट करने के बाद में आपको इस रिक्वेस्ट को यहाँ से सबमिट करना है। अब आपने सारा काम कर दिया है, आपको क्या करना है, ठीक दोस्तों यहाँ पे आपको तीन से लेके चार घंटे के पास में आपको एक मेल आएगा, दो मेल आएंगे। पहला मेल ऑफिशियली प्ले स्टोर वाला आएगा, सेकंड मेल जो आएगा जो आपने फर्स्ट वाली ट्रिक यूज की है वही मेल को फॉलो करना है। जैसे ही मेल आता है, मैसेज आता है, तब दोस्तों आपको अपने व्हाट्सअप को दोबारा लॉगिन करना है। लॉग आउट करने के बाद में आपका फुल्ली तरीके से व्हाट्सएप वर्क करने लगेगा, आपकी डिवाइस में चल जाएगा। ओके एंड दोस्तों आप लोग समझ ही चुके हो, बाकी उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं किसी न्यू इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए thank you so much.